दोस्तों बोलिए जुबा CHEMISTRY. चलिए सर जुबा CHEMISTRY स्टार्ट हो चुकी है BOARD EXAM के लिए, और अब जो भी दोस्तों हमारा समय बचा हुआ है उसको हम पूरा बच्चों अपने BOARD EXAM पे लगाने जा रहे हैं। ठीक है, शुरुआत करते हैं सर आपकी सबसे कमजोर कड़ी ऑर्गेनिक CHEMISTRY से। क्लास ट्वेल्थ की ऑर्गेनिक CHEMISTRY में सर देखिए पहला चैप्टर है हमारा एरोमेटिक एंड एलिफेटिक हैलाइड। ठीक है, एरोमेटिक एंड एलिफेटिक हैलाइड। चलिए सर वहां से शुरुआत करते हैं। ठीक है, alkyl एंड एरोमेटिक हैलाइड। ठीक है, ये दोस्तों चलिए पहला चैप्टर हम लोग स्टार्ट करते हैं। बहुत अच्छी बात है सर। देखिए अगर हम BOARD EXAM को देख रहे हैं सर, देखिए BOARD EXAM में सवाल जो आ रहे हैं किस तरीके के आ रहे हैं। सर देखिए सवाल हमारे आ रहे हैं हमसे <clears throat> बेसिक नॉमेनक्लेचर वगैरह, मॉलिक्यूल का नाम हम पूछ लिया, या फिर कन्वर्जन के सवालों में हमें इस तरह से मॉलिक्यूल का नाम दे दिया कि अगर हम स्ट्रक्चर नहीं पहचान पाए तो कन्वर्जन ही नहीं हो पाएगा। तो आपको बेटा देखो मॉलिक्यूल के नाम वाम थोड़े से पता होना चाहिए। ठीक है सर, बेसिक आइसोमेरिज्म, कायरलिटी वगैरह पता हो, चेन आइसोमर, पोजीशन आइसोमर, ये सब पता हो। ठीक है, S N one versus S N two ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रिएजेंट की इंफॉर्मेशन, इस चैप्टर में कौन कौन से रिएजेंट का क्या क्या यूज है, उससे क्या क्या हुआ है, उसको आप थोड़ा सा ध्यान रखिए। रिएक्शन प्रोडक्ट सीक्वेंसिंग, मतलब कि आपको एक रिएजेंट दे दिया, उसमें एक, एक उसमें एक दूसरा रिएजेंट डाल दिया, प्रोडक्ट बनेगा, उस प्रोडक्ट पे फिर हमने दूसरा रिएजेंट डाल के दूसरा प्रोडक्ट बनाया। एबीसी टाइप के जो रिएक्शन सीक्वेंस क्वेश्चन होते हैं वो, और सबसे इंपॉर्टेंट क्या कन्वर्जन के सवाल। ये सारी चीज़ें सर देखिए हमसे यहाँ पर पूछी जा रही हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं सर देखिए कुछ हमारे जो बेसिक जो स्ट्रक्चर्स हैं उनको सर पहले आप पढ़ लीजिए। ठीक है, तो कुछ बेसिक मॉलिक्यूल्स के स्ट्रक्चर हैं जिनको सर आप थोड़ा सा पहले ध्यान दे दीजिए। चलिए सर उसको पहले हम आपको पढ़ा देते हैं। तो जैसे कि दोस्तों हम लोग नॉमेनक्लेचर में जानते हैं, ठीक है, राइटिंग पे बेटा थोड़ा सा ध्यान रखना, हम भी राइटिंग पे ध्यान रखेंगे, आप भी राइटिंग पे ध्यान रखिएगा, एकदम सजा सजा करके लिखना है। देखो BOARD EXAM में जो एग्जामिनर आ रहा है अपनी बीवी से बच्चों देखिए लड़ करके आ रहा है, ठीक है, उसका मूड खराब है, यही मान करके चलो। तो ऊपर से आपकी गंदी राइटिंग देखेगा और मूड खराब हो जाएगा। आपने हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड लिखा तो भी नब्बे के ऊपर वो नहीं देखा, ठीक है, ये तो दही देखिए सच्चाई है। आपने ऐसा करना है कि वो अपनी बीवी से लड़ के आया है, मार खा के आया है, लेकिन आपकी राइटिंग देख करके उसका मजा आ जाए कि हाँ यार चलो क्या बेहतरीन बंदा मिला है, सारी चीज़ें टू द पॉइंट है। और एग्जामिनर को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश मत करना, वो बेवकूफ़ नहीं बनेगा। जितने आपने एग्जाम दिए हैं उसको थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दीजिए, उसने उतने कॉपियाँ चेक करी हुई हैं, ठीक है, तो डोंट वरी। तो एकदम जस्ट बी ऑनेस्ट, लाइफ में ऑनेस्ट रहिए, सब कुछ अच्छा होगा। तो भाई देखिए कुछ बेसिक मॉलिक्यूल जो हैं उनके सर देखिए आपको थोड़े से कॉमन नेम सर आपको देखिए थोड़े से नाम याद रखने पड़ेंगे। कॉमन नेम ठीक है, ये चीज़ है। जैसे कि ये क्या है सर, इथाइल क्लोराइड है, ये सर इथाइल क्लोराइड है। क्लोरीन की जगह ब्रोमीन होगा तो इथाइल ब्रोमाइड हो जाएगा। ठीक है, यहां पे सर आते हैं, ये हमारा क्या है सर, प्रोपाइल क्लोराइड है। ये हमारा क्या सर, प्रोपाइल क्लोराइड है। ठीक है सर, ठीक है, यहाँ पे नॉर्मली एन लगा देते हैं क्योंकि ये स्ट्रेट चेन है सीधे सीधे। ठीक है, ये चीज बहुत अच्छी बात है। ये हमारा secondary propyl chloride, secondary propyl chloride भी हो जाएगा और इसको हम आइसोप्रोपाइल क्लोराइड भी कह सकते हैं। ठीक है, क्योंकि क्लोरीन जिस कार्बन से अटैच है बेटा वो टू डिग्री कार्बन है। क्लोरीन जिस कार्बन से अटैच है सर वो टू डिग्री कार्बन, तो इसलिए सेकेंडरी प्रोपाइल क्लोराइड भी चलेगा। और अगर बेटा सेकेंड लास्ट कार्बन पे एक सी एच थ्री की ब्रांचिंग होती है, ध्यान सुनना, सेकेंड लास्ट कार्बन पे सी एच थ्री की ब्रांचिंग है तो आइसो वर्ड भी यूज होता है। ठीक है, बहुत अच्छी बात है सर। ये सर हमारा टर्शरी ब्यूटाइल क्लोराइड, ये हमारा क्या सर, टर्शरी ब्यूटाइल क्लोराइड, ये हमारा सर टर्शरी ब्यूटाइल क्लोराइड हो जाएगा। बहुत अच्छी बात है, कॉमन नेम्स की बात है, आईयूपीएसी नेम तो सर हम लोग कर ही लेंगे। ठीक है, बहुत अच्छी बात है, great nice wonderful. Butyl chloride दोस्तों ये हमारा क्या हो जाएगा सर, देखिए ब्यूटाइल क्लोराइड हो जाएगा, ब्यूटाइल क्लोराइड हो जाएगा। और ये हमारा सेकेंड लास्ट कार्बन पे अगर सी एच थ्री की ब्रांचिंग है तो सर ये हमारा आइसोब्यूटाइल क्लोराइड हो जाएगा, ये हमारा आइसोब्यूटाइल क्लोराइड हो जाएगा, ये हमारा सर आइसोब्यूटाइल क्लोराइड हो जाएगा। बहुत अच्छी बात। तो भैया जी butyl chloride and then sir क्या, आइसोब्यूटाइल क्लोराइड, ये भी सर हमारा यहाँ पर कार्यक्रम चलेगा। बहुत अच्छी बात है। इसके बाद बेटा जी अगर कभी भी किसी डबल बॉन्डेड कार्बन से कोई चीज़ अटैच है तो वो विनाइल हो जाता है, ये सर विनाइल क्लोराइड हो जाएगा। ठीक है, ये सर विनाइल क्लोराइड हो जाएगा। और डबल बॉन्ड कार्बन से बगल वाले कार्बन पे कोई चीज़ अटैच है तो सर वो एलाइल क्लोराइड हो जाएगा, वो सर एलाइल क्लोराइड हो जाएगा। बहुत अच्छी बात है। ठीक है, ये चीज़। बेंजीन से डायरेक्टली कुछ अटैच है सर, क्लोरोबेंजीन, बेंजीन से कुछ अटैच है बेटा क्लोरोबेंजीन, और बेंजीन से बगल वाले कार्बन से कुछ अगर कुछ अटैच है तो सर ये बेंजाइल क्लोराइड हो जाएगा, ठीक है। बेंजीन के बगल वाले कार्बन से कुछ अटैच है sir, benzyl chloride, benzyl alcohol, ठीक है, ये सब चीज़ें हो जाएंगी। बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात, ठीक है सर। तो ये हमारे पास यहाँ पर सारी की सारी चीज़ें हैं। तो बेसिक नॉमेनक्लेचर सर देखिए हमारा इतने से हमारा देखिए भाई काम हो जाता है, बहुत अच्छी बात है। तो हमें सबसे पहले देखिए सर कुछ बेसिक नॉमेनक्लेचर की बात करनी है। आइसोमेरिज्म आपने सर इलेवेंथ में पढ़ा होगा, हमने आपको वीडियो लेक्चर भी प्लेलिस्ट में डाल दिया, उससे आप बेसिक आप समझ जाओगे, ठीक है। अब हम लोग आते हैं क्या सर सीधे सीधे चैप्टर की थ्योरी पर। अब हम लोग कहाँ पे आते हैं सर, सीधे सीधे चैप्टर की थ्योरी पे। चलिए सर अब आप लोग आते हैं, चलिए सर चैप्टर की थ्योरी पे सीधे सीधे आते हैं। तो सबसे पहले सर देखिए, सबसे पहले क्या चीज़ आप याद रखिए, मॉलिक्यूल की कुछ देखिए फिजिकल प्रॉपर्टीज की देखिए सर बातें हो रही हैं। कौन कौन सी मॉलिक्यूल की देखिए फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात हो रही है। सबसे पहले बेटा देखिए डायपोल मोमेंट, ठीक है। डायपोल मोमेंट फिजिक्स में भी आपने पढ़ा होगा सर। डायपोल मोमेंट क्या होता है, म्यू बराबर क्यू इंटू डी। तो डायपोल मोमेंट की जो वैल्यू है वो डिपेंड करती है बेटा चार्ज पर भी और डिस्टेंस पर भी। और इसी कारण से Alkyl हैलाइड में सर डायपोल मोमेंट के ऑर्डर में सर एक बहुत ही लाजवाब चीज हमको देखने को मिलती है। क्या सर लाजवाब चीज हमको देखने को मिलती है सर? हमको यहां पर यह देखने को मिलता है कि सर Alkyl क्लोराइड का डायपोल मोमेंट सबसे अधिक है, क्योंकि क्लोरीन का बॉन्ड इतना बड़ा होता है कि वहां पे डिस्टेंस इंटू चार्ज का प्रोडक्ट मैक्सिमम है, ठीक है। फिर फ्लोराइड, फिर ब्रोमाइड एंड then फिर आयोडाइड। तो ये हमारे पास सर देखिए डायपोल मोमेंट का ऑर्डर होता है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। इसके बाद बॉइलिंग पॉइंट की बात करते हैं। सर देखिए जो बॉइलिंग पॉइंट होता है मॉलिक्यूल का, बॉइलिंग पॉइंट जो होता है मॉलिक्यूल का डिपेंड करता है किस पे बेटा, आईएमएफ पे। आईएमएफ से मतलब क्या है sir, intermolecular force, intermolecular force. Molecule का बॉइलिंग पॉइंट बेटा किस पे डिपेंड करता है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स पे। अगर आपसे BOARD EXAM में सवाल आ गया कि इन मॉलिक्यूल के बॉइलिंग पॉइंट को अरेंज करिए, इन मॉलिक्यूल को बॉइलिंग पॉइंट के ऑर्डर में अरेंज करिए, एक लाइन जरूरी है ऐड करना कि boiling point of compound depends upon क्या, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स। मॉलिक्यूल आपस में चिपकते कितने अच्छे से हैं, ज्यादा अच्छे से चिपकेंगे उनको अलग करना, उनको इवापोरेट करना, उनको गैसियस फेज में ले जाना मुश्किल होगा, ठीक है, ये चीज तो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स पे डिपेंड करता है। यहाँ पे जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है क्या है सर, यहाँ पे इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है dipole moment, dipole dipole interaction, ठीक है सर। यहाँ पे जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है वो है डायपोल डायपोल इंटरेक्शन, और उससे भी बड़ा क्या है sir, van der Waals force. Main यहाँ पर जो है वेंडर वॉल फोर्स है, मेन ये है, क्योंकि डायपोल है तो बट उतना ज्यादा नहीं जितना ज्यादा वेंडर वॉल फोर्स है, क्योंकि यहाँ पे मॉलिक्यूलर वेट बहुत हाई है। और इसी कारण से बेटा जी यहाँ पर जो बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर है वो हमको सर देखने को मिलता है क्या, Alkyl आयोडाइड में सबसे ज्यादा, फिर ब्रोमाइड में, फिर क्लोराइड में, एंड then सबसे कम फ्लोराइड में। ठीक है, इन चीज़ों को आपने ध्यान रखना होगा। ठीक है, इन चीज़ों को सर आपने ध्यान रखना होगा। ये सर डायपोल मोमेंट का ऑर्डर है, म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, और ये सर हमारा बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर है। ठीक है, परफेक्ट सर। ठीक है, ये चीज़ें देखिए, ये तो जनरल ऑर्डर है, आर वगैरह दिया हुआ है। अगर मान लीजिए हमको स्पेसिफिक alkyl ग्रुप अगर मौजूद हैं मॉलिक्यूल में, तो हम क्या करेंगे सर, अगर स्पेसिफिक alkyl ग्रुप अगर मौजूद हैं तो वहां पे याद रखना जो मॉलिक्यूल जितना बड़ा होगा, बड़े मॉलिक्यूल का बॉइलिंग पॉइंट लार्ज होगा। ठीक है, boiling point is directly proportional to size of molecule. बड़े मॉलिक्यूल का बॉइलिंग पॉइंट अधिक होगा, छोटे मॉलिक्यूल का बॉइलिंग पॉइंट कम होगा। ठीक है, boiling point is directly proportional to क्या सर, साइज ऑफ मॉलिक्यूल। तो इसका तात्पर्य यह है कि सर छोटा एक कार्बन का बॉइलिंग पॉइंट कम होगा, दो कार्बन का अधिक होगा, तीन कार्बन का और अधिक होगा, इस तरीके से। ठीक है सर, ये चीज़ आप ध्यान रखिए, बड़े कार्बन जितने ज़्यादा होंगे वो चीज़। दूसरा बेटा याद रखना कि अगर ब्रांचिंग आ जा रही है तो सर ब्रांचिंग से बॉइलिंग पॉइंट कम हो जाएगा, ब्रांचिंग से मॉलिक्यूल छोटा हो जाता है, कॉम्पैक्ट हो जाता है, आप मॉलिक्यूल को समेट करके लिख देते हैं। ठीक है, देखो इस मॉलिक्यूल का जो साइज है वो इतने से में ही समाहित है, बहुत छोटे से में कॉम्पैक्ट हो गया है वो। और वहीं ये जो मॉलिक्यूल है सर देखिए फैला हुआ है, ये मॉलिक्यूल सर थोड़ा सा फैला हुआ है, तो बड़े मॉलिक्यूल में वेंडर वॉल फोर्स अधिक होता है और ब्रांचिंग से बॉइलिंग पॉइंट कम हो जाता है क्योंकि मॉलिक्यूल का साइज और वेंडर वॉल फोर्स कम हो जाता है। ठीक है, ये चीजें सर आप ध्यान रखिए, बहुत अच्छी बात है, ग्रेट नाइस वंडरफुल। और अगर अलग अलग हैलोजन है तो याद रखना बड़े हैलोजन में बॉइलिंग पॉइंट अधिक होगा। ठीक है, बड़े हैलोजन में बॉइलिंग पॉइंट अधिक होगा, आयोडीन में बॉइलिंग पॉइंट ब्रोमीन से, ब्रोमीन में क्लोरीन से और क्लोरीन में फ्लोरीन से बॉइलिंग पॉइंट अधिक होगा। ठीक है सर, ये चीज। Alkyl हैलाइड पानी में सॉल्युबल नहीं है, they are non water soluble, क्योंकि ये पानी के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बना सकते हैं। Alkyl halide slightly soluble in water, they are slightly soluble in water, alkyl halides are slightly soluble in water. Alkyl halide बेटा हमारे पानी में स्लाइटली सॉल्युबल है, they are slightly soluble in water. बहुत अच्छी बात है। ठीक है, ये चीज क्या बात है, क्यों? Because of inability to make H bond with water, because of inability, because of inability to make, because of inability to make H bond with water, क्योंकि इनके अंदर बेटा पानी के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने की टेंडेंसी नहीं है, because of their inability to make hydrogen bond with water. ठीक है सर, बहुत अच्छी बात है, ग्रेट नाइस वंडरफुल। ये सर पानी के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बना सकते हैं, क्या बात है, बहुत ही अच्छी बात है सर, ग्रेट नाइस वंडरफुल। चलिए सर ये अपना यहाँ पर हो गया है, आगे बढ़ते हैं सर। तो भाई देखिए फिजिकल प्रॉपर्टीज पे देखिए सर आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। डायपोल मोमेंट हो गया, बॉइलिंग पॉइंट यहाँ पर हो गया, ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पर बता दी हैं। एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट सर फिजिकल प्रॉपर्टी का डेटा होता है जो कि हम बच्चों को कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ही बताते हैं और यहाँ पर भी बताएंगे। ठीक है सर, देखिए डाइक्लोरोबेंजीन, सर देखिए डाई हेलोबेंजीन में बच्चों देखिए डाई हेलोबेंजीन में आपको सर ध्यान रखना पड़ेगा बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट का ऑर्डर सर आपको ध्यान रखना पड़ेगा। याद रखना boiling point melting point depend किस पे करता है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स पे, बस यही तुम याद रखना। बॉइलिंग पॉइंट डिपेंड किस पे करता है सर, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स पे। आईएमएफ मत लिखना पूरा बेटा, BOARD EXAM में आलस नहीं करना है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स पे डिपेंड करता है। और इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स यहां पर क्या है, डायपोल डायपोल और वेंडरवॉल फोर्स। ठीक है, तो पैरा वाले में डायपोल काफी हद तक कट जाता है, ऑर्थो वाले में डायपोल अधिक होता है। ठीक है, तो बॉइलिंग पॉइंट में डाइक्लोरोबेंजीन में जो ऑर्डर है क्या है, हमने आपको बच्चों को बताया हुआ था, boring prime minister, boring prime minister. ये बोरिंग प्राइम मिनिस्टर ध्यान रखना कहाँ के हैं, पाकिस्तान के हैं। पाकिस्तान के बोरिंग प्राइम मिनिस्टर की हम बात कर रहे हैं, किसी को नाम ही नहीं पता है पाकिस्तान में कौन कौन प्राइम मिनिस्टर है। आज कोई और होता है, कल कोई और होता है, साला फिर बाद में फिर जनरल आकर के तख्ता पलट कर देता है। ठीक है, तो बोरिंग प्राइम मिनिस्टर। चलिए सर, तो बीपी का ऑर्डर क्या है, पहले ओ से ऑर्थो, फिर पी से पैरा एंड then Meta. तो सर बीपी का ऑर्डर ये है। ठीक है, अगर हमसे मेल्टिंग पॉइंट की बात करेगा सर, मेल्टिंग पॉइंट आईएमएफ पे डिपेंड करता है, इंटरमोलिकुलर फोर्स पे डिपेंड करता है, and also depend on packing, and also depend on packing, and also depends on packing. ये इसके साथ साथ बेटा पैकिंग पर भी डिपेंड करता है। पैकिंग से सर तात्पर्य क्या है इसको भी हम बता देते हैं। तो बेटा देखिए, अगर मान लीजिए हम मॉलिक्यूल को सर देखिए अगर मान लीजिए हम मॉलिक्यूल को अच्छे से पैक करते हैं, मतलब एक के ऊपर एक करके सर अगर मान लीजिए मॉलिक्यूल को हम पैक करते हैं एक के ऊपर एक, तो ये देखिए इन्होंने सर बहुत ही कम स्पेस में ये अरेंज हो गए हैं। और ऐसे क्या हो रहा है, मॉलिक्यूल पास पास है, पास पास है तो इनके बीच में फोर्सेस ज़्यादा होंगे। तो मॉलिक्यूल कितने क्लोजली अरेंज्ड हैं, ये हमारा बच्चों देखिए पैकिंग से हमारा मतलब होता है।
अगर हम मान लीजिए मॉलिक्यूल को अनऑर्गेनाइज्ड वे में सर अरेंज किए हुए हैं, एक मॉलिक्यूल कहीं है, दूसरा मॉलिक्यूल कहीं और है, मॉलिक्यूल अच्छे से नहीं, पास पास नहीं आ पा रहे हैं, तो उनके बीच में फोर्सेस वीक पड़ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सॉलिड स्टेट में हमें मॉलिक्यूल में पैकिंग पे भी देखना है। ये पैकिंग का कंसेप्ट सिर्फ और सिर्फ मेल्टिंग पॉइंट में आता है, क्योंकि सॉलिड स्टेट में ही पैकिंग अलाउड होती है। लिक्विड और गैसेस फेस में मॉलिक्यूल मोबाइल होते हैं, तो वहां पर पैकिंग का कंसेप्ट का मतलब ही नहीं है। हम कहें कि हम ज़मीन पे तैर रहे हैं, सर तैरने का कंसेप्ट पानी में ही अलाउड है, हवा में और ज़मीन पे तैरने का कंसेप्ट ही नहीं होता है, ठीक है। इसी तरह से बेटा ये पैकिंग का कंसेप्ट सिर्फ मेल्टिंग पॉइंट में ही अलाउड है, बॉइलिंग पॉइंट में खुदा के वास्ते, ठीक है, पैकिंग का कंसेप्ट मत बोल देना, मैटर खराब हो जाएगा, मैटर खराब हो जाएगा, ठीक है। तो मेल्टिंग पॉइंट में क्या याद रखोगे, डाइक्लोरोबेंजीन में एमपी ऑफ मिर्जापुर, हम सब ने मिर्जापुर सीरीज देखी थी। तो मेल्टिंग पॉइंट में जो ऑर्डर है, पहले पैरा, क्योंकि पैरा बहुत ही सिमेट्रिकल है, para compound is very very symmetrical, ये सिमेट्रिकल है, पैरा मॉलिक्यूल सिमेट्रिकल है, तो इसमें गुड पैकिंग होती है, इसमें क्लोज पैकिंग होती है। ये वर्ड को बेटा लेकर के सेंटेंस बनाना आप, पैरा एंड then उसके बाद क्या, off for ortho and then meta. यहाँ पे देखिए सर मेल्टिंग पॉइंट का ऑर्डर होता है, इस चीज को सर आपने ध्यान रखना है। Yes, are they important? They are very very important for school exam, board exam as well, ठीक है सर। चलिए सर बहुत अच्छी बात है। बॉइलिंग पॉइंट पे बच्चा लोग ध्यान रखेंगे और मेल्टिंग पॉइंट पे भी हमारे बच्चे लोग ध्यान रखेंगे। क्यों नहीं ध्यान रखेंगे सर, क्यों नहीं ध्यान रखेंगे ना ये चीज़। चलिए सर बहुत अच्छी बात है। पिछला वीक थोड़ा सा मेरे लिए काफ़ी हेक्टिक था, मतलब पिछला वीक क्या कहूँ, दो तीन हफ्ते सर काफ़ी हेक्टिक थे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा दिल्ली आना जाना रहता था, ठीक है, और इसीलिए थोड़ा सा आपके साथ कंटिन्यूटी थोड़ी सी टूट गई थी, कम हो गई थी। और हमको भी लगा कि भाई बच्चों को लास्ट मिनट पे डिस्कस डिस्टर्ब नहीं करना होता, एग्जाम में वो फोकस करें। हम अपना वॉच टाइम बढ़ाने के चक्कर में बच्चों को पल पल की स्ट्रैटेजी वीडियो और वो सब देने का हमें कोई मतलब नहीं था, ठीक है। तो ये चीज़ें थी। तो आप लोगों ने पेपर दिए और अभी जेईई मेन के बच्चे लोग पेपर दे रहे हैं, अच्छे ही होंगे, अच्छे होंगे, ठीक है। बस थोड़ा सा काम रहिए, नींद नींद पूरी कर लीजिए। हमको बस यही चीज़ का डर रहता है आपसे कि आप सो रहे हैं कि नहीं सो रहे हैं, सोना बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए सर, तो ये यहाँ पर कार्यक्रम है। तो फिजिकल प्रॉपर्टी का सर देखिए कार्यक्रम यहाँ पे ख़त्म हो जाता है, ठीक है सर। फिजिकल प्रॉपर्टी का कार्यक्रम यहाँ पे ख़त्म हो गया, ठीक है सर। तो इसको अब हम हटा देते हैं, हाँ जी सर हटा देते हैं। अब देखिए हमारे नोट्स में क्या क्या चीज़ें हैं सर। इसके बाद हमको अपने नोट्स में सर केमिकल रिएक्शंस पे देखना है कि Alkyl हैलाइड को बनाना कैसे है, Alkyl हैलाइड को हम किस किस तरीके से बना सकते हैं, इसके बारे में चलिए सर चर्चा करते हैं, ठीक है। Methods of preparation of alkyl halide.
ये सारे के सारे मेथड ऑफ प्रिपरेशन है, ठीक है। इस पे चलिए अब हम लोग आते हैं, method of preparation of alkyl halide, ठीक है, methods of preparation of alkyl halide. चलिए सर इस पे हम लोग कार्यक्रम करते हैं। बहुत अच्छी बात, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल, ठीक है, ये चीज़। दोस्तों देखिए, अगर हम method of preparation of alkyl halide की सर देखिए अगर हम बातचीत करें तो alkyl halide को देखिए बनाना कैसे है। सबसे पहले देखिए सर, अगर हमको alkyl halide को बनाना है तो सबसे इजी जो मेथड होता है from alkane, from alkane, alkane से alkyl halide को बनाना। हमारे पास अगर एल्केन है, ठीक है, तो उसमें हमने हैलोजन डालना है और साथ में लाइट डालना है। एल्केन का एक हाइड्रोजन हट जाएगा, उसकी जगह पे हैलोजन आ जाएगा, ठीक है, ये चीज़, this is the most easy reaction. याद रखेंगे बच्चे लोग कि एल्केन में सिर्फ एक ही रिएक्शन सर सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंट होती है, which is free radical substitution reaction. ये रिएक्शन एल्केन में एक ही रिएक्शन सबसे फ्रीक्वेंट होती है, which is free radical substitution reaction, FRS reaction. ये रिएक्शन, इस रिएक्शन में आपने हमेशा जो हैलोजन लेना है वो क्या लेना है, कोशिश करो ब्रोमीन लो, bromine is quite good, quite selective होता है, और क्लोरीन लीजिए, या तो ब्रोमीन लीजिए या क्लोरीन लीजिए, कोई और हैलोजन मैं आपको अलाउ नहीं करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो हैलोजन है या तो ब्रोमीन लोगे या क्लोरीन लोगे, और लाइट जरूर डालना, ठीक है, लाइट जरूर डालना, लाइट या फिर 500 डिग्री टेम्परेचर, ठीक है, ये चीज़। अगर मॉलिक्यूल में बहुत सारे हाइड्रोजन है तो कौन सा हाइड्रोजन निकलेगा, पहले तो बेटा आप याद रखना कि सर थ्री डिग्री कार्बन से अटैच हाइड्रोजन पहले निकलेगा, या बेंजीन एलाइल जो कार्बन है, ठीक है सर, बेंजीन से अटैच जो कार्बन है उसका हाइड्रोजन भी बहुत जल्दी निकलेगा, ठीक है। तो थ्री डिग्री कार्बन से अटैच हाइड्रोजन या एलाइल कार्बन का हाइड्रोजन, सॉरी बेंजाइल कार्बन का हाइड्रोजन, ये बहुत जल्दी निकलेगा, और एलाइल कार्बन का हाइड्रोजन अगर है वो भी बहुत जल्दी निकलेगा, ठीक है, ये चीज़ें तो ये पहले निकलेंगे। उसके बाद टू डिग्री कार्बन से अटैच हाइड्रोजन और सबसे कम वन डिग्री अटैच कार्बन से अटैच हाइड्रोजन। इसके पीछे रीजन क्या होता है, स्टेबिलिटी ऑफ फ्री रेडिकल, ठीक है, ये चीज़। तो सबसे पहले तो आप याद रखना एफआरएस रिएक्शन, सिंपल एल्केन है, एल्केन मतलब क्या, sp3 hybridise carbon होना चाहिए, ये sp3 carbon से अटैच हाइड्रोजन ही यहाँ पर रिएक्ट करता है, उसमें आप हैलोजन डालोगे, लाइट डालोगे, रिएक्शन हो जाएगी। तो ये सबसे आसान तरीका है, बहुत अच्छी बात है। इसके अलावा और क्या हम लोग ले सकते हैं, दूसरा तरीका क्या है, हम एल्कीन के ऊपर भी सर हम कार्यक्रम बना सकते हैं। अगर हमारे पास एल्कीन है, हाँ सर एल्कीन है, अगर हमारे पास एल्कीन है तो उस पर हम डायरेक्टली बच्चों हैलोजन अगर ऐड कर दें, उस पर डायरेक्टली अगर हम हैलोजन ऐड कर दें, यहाँ पर कोई लाइट की आवश्यकता नहीं है, यहाँ पर मोस्टली सॉल्वेंट होता है C C L four. C C L four क्या होता है? सॉल्वेंट होता है, ठीक है। तो एल्कीन अगर हमने लिया उस पर हम डायरेक्टली हैलोजन डाल दें तो पाई बॉन्ड टूट जाएगा और दोनों कार्बन पे आप एक बॉन्ड की जो कमी है उसको बेटा हैलोजन के साथ बॉन्ड बना के पूरी करेंगे, ठीक है। और या फिर आप उसमें एच एक्स डाल दीजिए, H C L, H B R, ये सब आप डाल दीजिए। प्रेफर करिए ब्रोमीन, ब्रोमीन आपके लिए ज़्यादा प्रेफरेबल, अदरवाइज क्लोरीन भी चलेगा। और मार्कोनिकॉफ एडिशन आप करोगे, मार्कोनिकॉफ एडिशन, मार्कोनिकॉफ एडिशन क्या क्लास इलेवन में पढ़ा हुआ है। मोर सब्सटीट्यूटेड कार्बन पे, मोर सब्सटीट्यूटेड कार्बन पे हैलोजन डालना है, ठीक है। सर देखिए ये टू डिग्री कार्बन है और ये वन डिग्री कार्बन है, two degree carbon, one degree carbon. तो मोर वाले कार्बन पे हमेशा क्या लगाना है? हैलोजन लगाना है। मोर वाले कार्बन पे क्या लगाना है? हैलोजन लगाना है, ठीक है, ये चीज़, ठीक है। मोर सब्सटीट्यूटेड कार्बन पे आपको हैलोजन लगाना है, नेगेटिव चीज़ लगानी है, ये चीज़, ठीक है। क्यों? क्योंकि वहां पे पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, स्टेबल होता है, पॉजिटिव चार्ज स्टेबल होता है तो वहीं पे बी आर माइनस आएगा। पाई बॉन्ड पोलराइज करेंगे, यहाँ प्लस आएगा, प्लस आएगा तो यहीं पे बी आर माइनस आएगा, ये चीज़ यहाँ पर है। देखिए अगर हमारे पास, देखिए अगर हमारे पास इस तरीके से कार्बन है, अगर हमारे पास इस तरह से कार्बन है तो रिएक्शन से पहले होता क्या है सर? देखिए रिएक्शन से पहले ये पाई बॉन्ड पहले पोलराइज होता है, रिएजेंट को देखते ही पाई बॉन्ड पोलराइज होता है। और हमने बच्चों को सर याद कराया है carbocation, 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 cation plus charge, ठीक है। कार्बोकैटायन, कैटायन सी इंग्लिश का तीसरा alphabet, stability order three two one. Carb anion, carb anion, anion A English का पहला अल्फाबेट, एनायन ए इंग्लिश का पहला alphabet, stability order one two three. तो देखिए पाई बॉन्ड ऐसे पोलराइज होगा। अब अगर ऐसे पोलराइज होगा तो एच बी आर का प्लस किधर जाएगा, माइनस किधर जाएगा, ये आप खुद से समझ सकते हैं। And you will get the logic behind Markovnikov addition, ठीक है। आपको सर मार्कोनिकॉफ एडिशन का लॉजिक समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये चीज़ बहुत अच्छी बात है, आपको सर मार्कोनिकॉफ का एडिशन का लॉजिक समझ में आ जाएगा, बहुत अच्छी बात है। इसमें ये भी ध्यान रखना कि अगर हम लोग एल्कीन के ऊपर अगर हम लोग एल्कीन के ऊपर HBr सिर्फ डाल रहे हैं या HCl डाल रहे हैं, तब तो देखिए भाई देखिए मार्कोनिकॉफ एडिशन होगा, तब तो भाई देखिए मार्कोनिकॉफ एडिशन होगा, यहाँ पर Br या फिर Cl आएगा और यहाँ पे हाइड्रोजन आएगा। और अगर हम HBr plus peroxide डाल रहे हैं, अगर हम HBr plus peroxide डाल रहे हैं तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर एंटी मार्कोनिकॉफ एडिशन होगा, एंटी मार्कोनिकॉफ एडिशन होगा और हमको रेडिकल मैकेनिज्म के द्वारा, यहाँ पे मैकेनिज्म ही बदल जाती है, रेडिकल बनते हैं, रेडिकल मैकेनिज्म के द्वारा now halogen less substituted carbon पे जाएगा। ये टू थ्री डिग्री कार्बन है, ये वन डिग्री कार्बन है, तो अब लेस सब्सटीट्यूटेड कार्बन पे ऊपर हैलोजन जाएगा। और anti Markovnikov addition works only with Br, works only with Br. Anti Markovnikov अगर आपको चाहिए तो आप HBr ही यूज करेंगे। HCl plus peroxide में एंटी मार्कोनिकॉफ नहीं लगता है, HCl plus peroxide में एंटी मार्कोनिकॉफ नहीं लगेगा, ठीक है। HCl plus peroxide अगर लोगे और सोचोगे कि एंटी मार्कोनिकॉफ हो जाए, नहीं लगेगा, वहां पे सीधे सीधे मार्कोनिकॉफ एडिशन ही हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ें। चलिए सर, बहुत अच्छी बात है, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल, ठीक है। तो पहली चीज़ होती है क्या सर, हैलोजन मतलब हाइड्रोकार्बन के द्वारा आप कार्यक्रम को अंजाम दें। एल्केन है उसमें एफ आर एस करा दी, ठीक है, हाइड्रोजन हटा हेलोजन लग गया। एल्कीन है एच एक्स डाल दिया, हेलोजन डाल दिया, H B R plus peroxide डाल दिया, उससे भी हमारा काम बन सकता है। इसके बाद जो नए तरीके हैं उस पर हम लोग आते हैं, उनमें क्या है सर, एल्कोहल से, एल्कोहल से Alkyl हैलाइड बनाना। सर देखिए एल्कोहल से Alkyl हैलाइड बनाना, एल्कोहल से सर देखिए हमको Alkyl हैलाइड बनाना है, उस पर हम लोग जरा सा आते हैं। तो यहाँ पे सर देखिए थोड़ा सा आपको जानना है methods of preparation, methods of preparation using alcohol, methods of preparation using क्या सर, एल्कोहल। एल्कोहल के द्वारा सर Alkyl हैलाइड बनाने की विधि, एल्कोहल के द्वारा। चलिए सर Alkyl हैलाइड बनाने के तरीकों के बारे में बातचीत करते हैं। मेथड ऑफ प्रिपरेशन यूजिंग क्या सर, एल्कोहल, उस पर चलिए बातें हैं। अब देखो दोस्तों, अगर हमारे पास एल्कोहल है तो देखिए दो तरीके होते हैं एल्कोहल से Alkyl हैलाइड बनाने के। ध्यान सुनना, एल्कोहल से Alkyl हैलाइड बनाने के बच्चों देखिए दो तरीके हैं। पहली बात तो ये याद रखो कि एल्कोहल में तुम डायरेक्टली अगर तुमने हैलोजन डाल दिया और सोचो कि सर काम हो जाएगा, आंसर है no, never not, you won't get alkyl halide. Directly halogen डाल दो, NaX डाल दो, you won't get alkyl halide, ये चीज़ें नहीं बनती हैं।
All these reactions are not possible, ये सब रिएक्शन नहीं चलती हैं। रीजन क्या होता है, अल्कोहल से डायरेक्टली Alkyl halide नहीं बना सकते क्योंकि जो OH होता है ये क्या है, बैड लिविंग ग्रुप। सर ये अभी बैड लिविंग ग्रुप है, मॉलिक्यूल में चिपक करके बैठा हुआ है, तो इसको हमने पहले घूस देना पड़ेगा कि भाई घूस लो और अब तुम निकलो यहाँ से। तो ये ऐसे नहीं निकलता है, तो इसको निकालने के लिए हमको इसको बड़ा तैयार करना पड़ता है कि भाई देखो छोड़ दो, क्यों जिद पे अड़े हुए हो, क्यों यहाँ पर डेरा जमाए हुए हो, हटो यहाँ से यार, हमको हेलोजन लाना है, ठीक है, ये चीज़। तो हमें इसको थोड़ा सा तैयार करना पड़ता है। अब तैयार कैसे करते हैं, पहला तरीका होता है बेटा आप इसमें HCl डाल दें या HBr डाल दें। ऐसा करने पर OH को H मिल जाता है और OH और H मिलकर तो पानी बन गए। पानी से अच्छी चीज़ दुनिया में है ही नहीं बेटा। समझिए इस ब्रह्मांड में पृथ्वी का वजूद इसीलिए है क्योंकि यहाँ पे पानी है, तो पानी इज एवरीथिंग। तो OH को H मिल गया, इससे अच्छा तो उसे जिंदगी में कुछ और चाहिए ही नहीं। तो RCl RBr बन जाएगा और ये पानी निकल जाएगा। तो ये पहला तरीका यहाँ पर है। लेकिन यहाँ पे याद रखना कि जो HCl की रिएक्शन है वो थोड़ी स्लो होती है, तो रिएक्शन को कैटलाइज करने के लिए ZnCl2 डालते हैं, मिलकर के लूकस रिएजेंट बन जाता है, ठीक है, ये हमारा लूकस रिएजेंट बन जाता है। HCl और ZnCl2 का जो मिक्सचर है वो लूकस रिएजेंट है। HBr में रिएक्शन फास्ट है, सो नो कैटलिस्ट रिक्वायर्ड, यहाँ पर कोई भी कैटलिस्ट नहीं चाहिए, सीधे सीधे हो जाती चीज़ें, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अब Br के केस में HBr से काम हो जाता है। आयोडीन के केस में हमने NaI plus H3PO4 का मिक्सचर लिखता है, NaI plus H3PO4 डालते, कोई और आपने लास्ट मिनट पे नहीं पढ़ना है। NCERT में इसका रीजन दिया हुआ है, H2SO4 oxidising agent है और आयोडीन खुद एक बहुत ही तगड़ा रिड्यूसिंग एजेंट होता है, तो इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा अलर्ट रहना पड़ता है। तो ऐसा करने पर Ri बन जाता है, Ri Na3PO4 और पानी। तो ये तरीका है। अब देखो ये जो तीनों रिएक्शन है, इन तीनों रिएक्शन में जो रिएक्टिविटी ऑर्डर है वो है थ्री टू वन, मतलब थ्री डिग्री अल्कोहल में रिएक्शन तेज होगी, ठीक है, थ्री डिग्री अल्कोहल में रेट तेज होगी, टू डिग्री में स्लो होगी और वन डिग्री में और स्लो होगी। और एक दूसरी सेट ऑफ रिएक्शन है जिसमें कि हम थोड़े से हाई फाई रिएजेंट लेते हैं। हाई फाई रिएजेंट मतलब थोड़े से एक अलग रिएजेंट लेते हैं, उनके साथ रिएक्शन कराते हैं। जैसे कि ऐसे रिएजेंट जिनमें हैलोजन पहले से, जैसे P C L five, P C L three, ठीक है, P B R three, P I three, S O C L two, ये सब जो रिएजेंट है इनमें देखिए पहले से हैलोजन है, इनको आपने याद रखना पड़ेगा। इन सभी रिएक्शंस में rate of alcohol is one two three, Rate of alcohol is one two three. इनमें जो रिएक्टिविटी का ऑर्डर है बेटा वो वन टू थ्री का होता है। तो R C L, R C L, R B R जो भी हैलोजन है वो लग जाएगा, R I and R C L यहाँ पर बनेगा। पी सी एल फाइव के केस में P O C L three बनेगा, पी सी एल थ्री के केस में H three P O three बनता है। ये बाय प्रोडक्ट्स को याद रखिए। और S O C L two की रिएक्शन बेस्ट रिएक्शन है क्योंकि इस रिएक्शन में जो बाय प्रोडक्ट हैं they are gaseous in nature. इस रिएक्शन को कहते हैं सर डार्जन रिएक्शन, और ये सबसे बेस्ट रिएक्शन है। मेरे बच्चों, कभी भी तुमको अगर एल्कोहल से alkyl हैलाइड बनाना है, और अभी हम इस चीज़ को ध्यान रखेंगे, कभी भी तुमको अगर एल्कोहल से alkyl हैलाइड बनाना है, you will always go for Darzens reaction. Examiner पे अच्छा इंप्रेशन पड़ता है कि बच्चा जानता है। तो एल्कोहल से alkyl हैलाइड बनाने के लिए always go for Darzens reaction, क्योंकि ये डार्जन रिएक्शन में जो बाय प्रोडक्ट है गैसियस होते हैं, अपने आप उड़ जाते हैं। ठीक है, देखिए कोयले की जगह पर एलपीजी क्यों अच्छी है, क्योंकि एलपीजी में जो बाय प्रोडक्ट्स हैं सी ओ टू और H two O, they are gaseous, तो उड़ जाते हैं। लेकिन कोयला जलाने में क्या होता है, राख होती है, कूड़ा करकट फैलता है, तो वो हम लोग के लिए अच्छा नहीं है। तो हमें ऐसी रिएक्शन करनी है जिसमें कि ज़्यादा लेथन ना फैले, जिसमें कि ज़्यादा गंदगी ना हो, तो वो S O C L two वाली रिएक्शन है। और पी सी एल फाइव ये सब भी सही, बट इनमें जो बाय प्रोडक्ट्स हैं they are थोड़े से चिपचिपे कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, उनको निकालने में मुश्किल होती है। ठीक है, चलिए सर, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल। यहाँ पे रिएक्टिविटी ऑर्डर ये है, यहाँ पे रिएक्टिविटी ऑर्डर ये है। पानी है तो थ्री टू वन, पानी है तो थ्री टू वन, क्यों? क्योंकि वाटर में तीन एटम है, एच टू ओ, तो थ्री टू वन। यहाँ पे देखिए पानी निकल रहा है तो थ्री टू वन, और बाकी सब में वन टू थ्री। चलिए सर, बहुत अच्छी बात है। ठीक है, ये हमारे पास यहाँ पर कार्यक्रम है, बहुत अच्छी बात है। ये वाली स्लाइड भी अपनी पूरी होगी। अगर हमको बेंजीन से, दोस्तों अगर हमको क्या बेंजीन से हेलो बेंजीन बनाना है, अगर हमको सर देखिए बेंजीन से हेलो बेंजीन अगर हमको बनाना है तो we have two methods, we have two methods. Method to prepare aromatic halide, methods to prepare aromatic halide, methods to prepare aromatic halide. Sir देखिए अगर हम एरोमेटिक हैलाइड बनाना चाहते हैं तो हमारे पास दो तरीके हैं। पहला तरीका क्या है सर, हमने सर बेंजीन लेना है। बेंजीन में याद रखना ऑलवेज कौन सी रिएक्शन होती है, ऐसी रिएक्शन, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। यहां पर हमेशा कौन सी रिएक्शन होती है बेटा, electrophilic substitution reaction. Sir electrophilic substitution में क्या होता है, सबसे पहले बेंजीन होता है, उस पर एक इलेक्ट्रोफाइल आता है। इलेक्ट्रोफाइल मतलब पॉजिटिवली चार्ज बंदा जिसे इलेक्ट्रॉन पसंद है, वो अटैक करेगा और बेंजीन से एक हाइड्रोजन हटा करके लग जाएगा।
बेंजीन से एक हाइड्रोजन हटा करके लग जाएगा, तो हाइड्रोजन का सब्स्टिट्यूशन हुआ है। इस रिएक्शन में याद रखना इलेक्ट्रोफाइल कहां पे आता है, जहां पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई है। इलेक्ट्रोफाइल को क्या चाहिए, जहां पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई है और जहां पे हाइड्रोजन प्रेजेंट है। बेंजीन रिंग के उस कार्बन पे इलेक्ट्रोफाइल आता है जहां पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई है और जहां पे हाइड्रोजन है। ये दो कंडीशंस मैंडेटरी होती हैं, वहीं पे इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है। अब इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के लिए पहले आपको ई प्लस जनरेट करना है, इलेक्ट्रोफाइल जनरेट करना है। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, बेंजीन के ऊपर बेटा हैलोजन डालते हैं और साथ में क्या डालते हैं, Lewis acid. Lewis acid is must. Lewis acid क्या करता है सर, इलेक्ट्रोफाइल को पैदा करने में हेल्प करता है। जैसे कि F E X three क्या करेगा, X माइनस को नोच लेगा। F E X three is Lewis acid, ये इलेक्ट्रोफाइल को पैदा करता है। ये एक्स टू में से X माइनस को नोच लेगा, X माइनस चला गया तो बचेगा क्या, X प्लस, इलेक्ट्रोफाइल पैदा करता है। ठीक है, Lewis acid help in preparation of electrophile, Lewis acid help in preparation of electrophile, बिना इसके इलेक्ट्रोफाइल पैदा नहीं होगा। Helps in preparation of electrophile, बिना लुईस एसिड के इलेक्ट्रोफाइल पैदा नहीं होगा। ठीक है सर, बहुत अच्छी बात है। तो क्लोरीन प्लस FeCl3 या ब्रोमीन प्लस FeBr3, और या फिर सिर्फ Fe भी चलेगा, FeX3 की जगह पे Fe भी चलेगा, बट आप FeX3 को सर आप लिखिएगा, एग्जाम में हो सकता है आपको कंफ्यूज करने के लिए सिर्फ Fe डाल दे तो भी रिएक्शन हो जाएगी, हैलोजन लगा दोगे बेंजीन पे। ठीक है, और या फिर क्या दुनिया में सभी एरोमेटिक कंपाउंड को बनाने का सबसे बेहतरीन तरीका क्या sir, diazonium salt. Diazonium salt से हम सारे एरोमेटिक कंपाउंड बना सकते हैं। बस प्रॉब्लम क्या है कि डाइजोनियम सॉल्ट की रिएक्शन सिर्फ छोटे स्केल पे ही संभव है, लैबोरेटरी स्केल पे ही संभव है, बड़े स्केल पे ये रिएक्शन नहीं की जा सकती है, बड़े स्केल पे ये रिएक्शन नहीं की जा सकती है। ठीक है, ये चीज। तो डाइजोनियम सॉल्ट में अगर हम क्या डालते हैं, Cu plus H B R डालते हैं, Cu plus HCl डालते हैं, ठीक है, या Cu plus HBr डालते हैं, तो हमको क्लोरीन और Br लग जाता है। अगर आप थोड़ा सा बेटर यील्ड चाहते हैं तो आप Cu plus HCl की जगह पर Cu2Cl2 plus HCl भी ले सकते हैं, और यहाँ पर Cu2Br2 plus HBr भी ले सकते हैं, इससे भी काम हो जाता है। तो डाइजोनियम सॉल्ट पे Cu plus HCl और Cu2Cl2 plus HCl, copper one, copper की स्टेट क्या है, प्लस वन स्टेट है, तो हमको ये मिल जाता है। आयोडीन के लिए Ki या NaI डालेंगे और फ्लोरीन के लिए क्या HBF4 डालेंगे। ऐसा करने पे हमको एरोमेटिक हैलाइड का प्रिपरेशन मिल जाता है। ठीक है, ये चीज़ें हमारे पास यहाँ पर एरोमेटिक हैलाइड को बनाने के लिए। तो एरोमेटिक हैलाइड कैसे बनाओगे, बेंजीन में हैलोजन प्लस लुईस एसिड डाल के, और या फिर डाइजोनियम सॉल्ट में ये सब रिएजेंट डाल करके। ठीक है, ये चीज़ें।
जब हम C O two C L two plus H C L लेते हैं तो रिएक्शन को कहते हैं क्या? सैंडमेयर। ये सैंडमेयर रिएक्शन कहलाती है। और जब हम C O plus H C L लेते हैं तो रिएक्शन को कहते हैं क्या? गैटरमैन। सैंडमेयर रिएक्शन में बेटर यील्ड होती है, यहां पर यील्ड बेटर है। हम बच्चों को हमेशा बताते हैं कि गैटरमैन में नाम ही गटर है तो पुअर यील्ड होगी, ठीक है, और सैंडमेयर थोड़ी सी बेटर है, ठीक है। ये चीज़ ये हम लोग ध्यान रखेंगे। बहुत अच्छी बात, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल। अब इन सभी रिएक्शन में जो सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन उस पर आते हैं वो है क्या? Halogen exchange method. वो है क्या सर? Halogen exchange method. वो है क्या सर? Halogen exchange method, ठीक है सर। उस पर चलिए अब हम लोग आते हैं, हैलोजन एक्सचेंज मेथड, उस पर हम लोग आते हैं। देखिए एफआरएस रिएक्शन से R F R C L R B R and R I, ठीक है। एफआरएस रिएक्शन का जो ऑर्डर होता है वो होता है F two C L two B R two I two. F R S reaction chlorine और ब्रोमीन के लिए बेस्ट होती है। फ्लोरीन में रिएक्शन इतनी भयानक होती है कि आग लग जाती है। आयोडीन में रिएक्शन इतनी स्लो है कि रिवर्सिबल है, बिना ऑक्सीडाइजिंग एजेंट HiO3 के नहीं होती रिएक्शन। तो हमेशा एफआरएस आप क्लोरीन ब्रोमीन के साथ ही करते हो और एफआरएस से आप alkyl क्लोराइड alkyl bromide आराम से बना लेते हो। इसके अलावा हमने मार्कोनिकॉफ में भी देखा था कि H B R H C L commonly use होते हैं। तो मोस्ट ऑफ द जो मेथड्स हैं वो क्लोरीन ब्रोमीन के लिए उपयुक्त होते हैं। हमारे पास alkyl क्लोराइड alkyl bromide को बनाने के अथाह तरीके हैं, लेकिन alkyl फ्लोराइड alkyl आयोडाइड नहीं बना सकते हैं। तो alkyl फ्लोराइड alkyl आयोडाइड कैसे बनाएं? तो उसके लिए तरीका है, आप पहले क्लोराइड ब्रोमाइड बनवा लो, फिर उसमें से क्लोरीन ब्रोमीन को हटा करके फ्लोरीन आयोडीन लगा दो। तो हैलोजन को पलटी कर दें तो उससे भी अपना काम हो जाएगा। तो इसमें हमारे पास दो तरीके हैं, एक है हमारे पास स्वार्ट्ज रिएक्शन, एक है हमारे पास स्वार्ट्ज रिएक्शन और एक है हमारे पास क्या, Finkelstein reaction. Swarts reaction and Finkelstein reaction. क्या है स्वार्ट्ज और फिंकलस्टीन रिएक्शन का खेल, समझते हैं जरा। एक है स्वार्ट्ज रिएक्शन और एक है फिंकलस्टीन रिएक्शन। देखिए बच्चों, फिंकलस्टीन में एफ है तो ये एफ के लिए नहीं आयोडीन के लिए है। तो क्या होता है फिंकलस्टीन में, alkyl आयोडाइड बनाते हैं। हमने लेना है alkyl हैलाइड। कौन सा हैलाइड? क्लोरीन या फिर ब्रोमीन। उसमें डालना है के आई इन एसीटोन।
उसमें डालना है क्या, के आई इन एसीटोन, ठीक है। और रिएक्शन के बाद हैलोजन की जगह पे आयोडीन आ जाता है और जो X है वो के एक्स बन के प्रेसिपिटेट बना लेता है, it make precipitate. ये रिएक्शन बैकवर्ड ज़्यादा फेवरेबल थी, बट बैकवर्ड होती नहीं है। क्यों नहीं होती? क्योंकि के एक्स जो है वो तो प्रेसिपिटेट बना लिया, और जो चीज़ प्रेसिपिटेट बना ली वो सोल्यूशन से आउट हो गया, जो चीज़ सोल्यूशन से बाहर हो गया वो गेम से आउट है, वो गेम नहीं खेल पाएगा, वो गेम का हिस्सा ही नहीं है। जो खिलाड़ी मैदान के बाहर चला गया वो कैसे खेल सकता है? वही चीज़ यहाँ पर भी है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, हैलोजन को प्रेसिपिटेट बना करके गेम से बाहर कर देते हैं, अब वो खेल ही नहीं सकता है। ये चीज़ यहाँ पर। स्वार्ट्ज रिएक्शन किसके लिए होती है? फ्लोरीन के लिए होती है। हमने alkyl हैलाइड लेना है और उसमें कॉमन जो हमारे पास फ्लोराइड्स हैं, N A F K F नहीं लेना है, क्योंकि इनके साथ रिएक्शन बॉम्बास्टिक हो जाती है, बहुत मतलब आग वाग लग जाती है, बहुत तेज होती है। हमने ए जी एफ लेना है, हमने सी ओ एफ टू लेना है, हमने H G two F two लेना है, ठीक है, हमने एस बी एफ थ्री लेना है। ये सब हमने फ्लोराइड्स लेने हैं। देखिए साफ साफ एन सी ई आर टी में यहाँ पर मेंशन किए गए हैं, तो उसी पर ही हम आपको दिखा भी देते हैं, ठीक है। A G F, H G two F two, S B F three, C O F two, यही सब जो हमने लिखे हैं यही सब हमारे पास फ्लोराइड्स हैं। इनको आप याद रखेंगे, इनको आपने लर्न करना है। इनके साथ जब हम हीट करेंगे, यस हीट तो करना पड़ेगा, तो F minus आएगा और X minus हट जाएगा एंड you will get क्या, alkyl फ्लोराइड। बड़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, बड़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। इससे हम लोग alkyl फ्लोराइड और आयोडाइड बना सकते हैं। याद रखना कन्वर्जन के सवालों में फ्लोराइड और आयोडाइड के लिए हैलोजन एक्सचेंज रिएक्शन को जबरदस्ती दिखाना, हैलोजन एक्सचेंज रिएक्शन को जबरदस्ती दिखाना, इससे एग्जामिनर के ऊपर आपका अच्छा इंप्रेशन आता है कि बंदे को पता है, ठीक है, ये चीज़ है। और आपका एग्जाम कब होगा? अभी हमारे साथ जब हम प्रैक्टिस करवाएंगे तब, अभी जब हम प्रैक्टिस करवाएंगे सवालों की तो ही आपका एग्जाम है सर, आपको कहीं और जाने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है सर। तो ये हमारे पास सर मेथड ऑफ प्रिपरेशन की चीज़ें हैं। दोस्तों जेईई मेन के फर्स्ट अटेम्प्ट और BOARD EXAM के बाद हमारा अगला टारगेट है जेईई मेन के सेकंड अटेम्प्ट में अपने प्रीवियस जेईई मेन स्कोर को बेटा इन्हांस करना। अब यहाँ पे सवाल आता है बच्चों का जो most of the time repeated question होता है कि कैसे कम समय में सर हम इफेक्टिव रिवीजन को अंजाम दें। तो मैं हमेशा बच्चों को कहता हूं कि भाई देखो, अगर आप रिवीजन करना चाहते हो तो बेटा पास्ट ईयर क्वेश्चन से अच्छा जेईई मेन का रिवीजन का कोई और तरीका नहीं हो सकता है। अब यहाँ पे सवाल आता है कि सर किस तरीके से हम चैप्टर वाइज पीवाईक्यूज को छाटें, इतने सारे पेपर हो चुके, कौन कौन से सवालों को लगाएं, कौन कौन सवालों को ना लगाएं। तो आपकी इस मुसीबत को हल करने के लिए मुझे बहुत ही रिसेंटली एस चांद पब्लिकेशन की तरफ से बच्चों कुछ बुक्स ऑफर की गई थी। उन्होंने कहा सर प्लीज आप इन बुक्स को रिव्यू करिए और देखिए कि क्या ये बुक्स बच्चों के लिए इफेक्टिव हैं या नहीं है। दोस्तों इन बुक्स को रिव्यू करने के बाद मैंने जो कुछ चीज़ें देखी कि भाई देखिए इनमें ऑलमोस्ट अराउंड 100 से अधिक एनटीए के लास्ट के 5 ईयर क्वेश्चन पेपर्स के सवालों को सेलेक्ट किया गया है। हर सवालों की जो आंसर की है एनटीए अप्रूव्ड आंसर की है, तो वहां पर कोई भी बच्चों एरर मौजूद नहीं है और साथ साथ हर एक क्वेश्चन का written as well as video solution भी मौजूद है।
और जो सवाल यहाँ पर छाटे गए हैं वो एकदम बहुत ही अप्रोप्रिएट चैप्टर के रिवीजन के हिसाब से टॉपिक वाइज बच्चों सेलेक्ट करके काफी अच्छी तरीके से दिए गए हैं। तो मेरे को बच्चों ये 100% मैं इस चीज़ को कह सकता हूं कि अगर आप जेईई मेन की तैयारी कर रहे हैं और आप लास्ट मिनट पे रिवीजन करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि सर आपका स्क्रीन टाइम ज़्यादा ना रहे, आप खुद से बच्चों क्वेश्चन पेपर सॉल्व करें, तो मुझे लगता है सर ये बुक आपके लिए 100% हेल्पफुल रहेगी। फिजिक्स, CHEMISTRY, मैथ तीनों की ही बच्चों ये बुक्स लॉन्च की गई हैं। मैंने CHEMISTRY की बुक्स को रिव्यू किया, 100%, 100%, 100% मैं ये कह सकता हूं कि ये बुक आपकी बच्चों प्रिपरेशन में 100% बच्चों मदद करेगी और रिवीजन में इन सवालों को आपको लगाना ही बच्चों चाहिए। तो अगर आप इन बुक्स को परचेज करना चाहें, डेफिनेटली आपको मेरी तरफ से एकदम ग्रीन सिग्नल है, आप इन बुक्स को ले सकते हैं। ऊपर से एस चांद की बुक्स हम सीबीएसई वाले बच्चों ने बचपन में लखमीर सिंह मंजीत कौर की बुक्स पढ़ी होती है, हम सब जानते हैं, पुराना पब्लिकेशन ग्रुप है, तो इनकी जो भी कंटेंट, जो भी क्वालिटी है, मतलब प्रिंटिंग क्वालिटी, पेपर वटेवर, सब कुछ बहुत ही अच्छा है। और मैं अपनी तरफ से इस बुक को 100%, 100 आउट ऑफ 100 देता हूं, क्योंकि ये बुक 100% आपके रिवीजन के लिए मददगार बच्चों साबित होने वाली है। अगर आप इन बुक्स को परचेज करना चाहते हैं तो इसका डिस्क्रिप्शन में बच्चों मैंने लिंक दे दिया है, या फिर आप कहीं से भी आप इनको परचेज कर सकते हैं। मेरी तरफ से आपको इन बुक्स को 100% लगाना ही चाहिए। बहुत अच्छी बात है। वीडियो मुझे लगता है थोड़ा सा लंबा हो गया है, पढ़ते पढ़ते ऊब जाते हैं, ठीक है। इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। लेक्चर 2 पे आते हैं, जहां पे हम chemical reactions over alkyl halide पे आते हैं, ठीक है। Chemical reaction over alkyl halide पे हम लोग आते हैं। अभी मेथड ऑफ प्रिपरेशन हो गया, physical property plus method of preparation. अब केमिकल रिएक्शंस ओवर।